इन जनरल पब्लिक को परसेप्शन है कि ब्लड कैंसर यानी रक्त कैंसर बॉडी के एक डेंजरस कैंसर में से एक है। पर क्या आप जानते हैं कि बॉडी में एक ऐसा कैंसर है जो ब्लड कैंसर है पर उसका cure रेट 90 परसेंट से ज़्यादा है? नमस्कार, मेरा नाम है doctor Vineet Govinda Gupta M B B S M D and D M from AIIMS New Delhi और मैं दिल्ली में स्थित एक मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट यानी कि कैंसर विशेषज्ञ हूँ। तो फ्रेंड्स, ब्लड कैंसर यानी लिम्फोमा कुछ स्पेशल तरह के कैंसर होते हैं जो बॉडी में ब्लड के सेल्स से होता है। तो ब्लड सेल्स यानी कि लिम्फोसाइट जिनका नॉर्मल फंक्शन होता है कि बॉडी को इन्फेक्शन से डिफेंड करना और बॉडी को प्रोटेक्ट करना, कई बार इन्हीं सेल्स में डीएनए की जेनेटिक म्यूटेशन और डैमेज की वजह से ये सेल्स कैंसर में कन्वर्ट हो जाते हैं और इसको लिम्फोमा में कन्वर्ट हो जाते हैं जो कि बॉडी में फैलते हैं और बॉडी के ऑर्गन्स को डैमेज करते हैं। परंतु यदि हम लिम्फोमा की बात करते हैं तो यूजुअली इसको दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, हॉजकिन लिम्फोमा and non Hodgkin lymphoma. और इनफैक्ट इंडिया में जो कॉमन तरह का लिम्फोमा है वो हॉजकिन लिम्फोमा होता है, जिसका आउटकम और सर्वाइवल रेट बहुत ही एक्सीलेंट होता है। तो आज के दिन हम डिस्कस करेंगे इस बीमारी को जिसको हम बोलते हैं हॉजकिन लिम्फोमा, ये कैसे प्रेजेंट करती है, इसको कैसे डायग्नोज करते हैं, इसको कैसे ट्रीट करते हैं, उसका लॉन्ग टर्म आउटकम क्या है। तो आज के वीडियो में हम हॉजकिन लिम्फोमा से रिलेटेड आपके सारे क्वेश्चंस को आंसर करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि हॉजकिन लिम्फोमा बेसिकली क्या होता है और उसके सिम्टम एंड साइन क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स, हॉजकिन लिम्फोमा एक तरह का ब्लड कैंसर होता है जिसमें बॉडी के व्हाइट सेल यानी लिम्फोसाइट डैमेज हो जाते हैं और कैंसर में कन्वर्ट हो जाते हैं और अनकंट्रोलेबली डिवाइड करने लग जाते हैं। पर हॉजकिन लिम्फोमा में जो पर्टिकुलर सेल कैंसर कॉज करता है वो एक क्रिपल्ड यानी डैमेज सेल होता है जो इफेक्टिवली डिवाइड और स्प्रेड नहीं कर पाता। तो चूंकि ये सेल जन्म से ही कमज़ोर है, इसलिए सेल्स की फैलने की टेंडेंसी भी कम होती है और cure रेट भी बहुत हाई होता है और सिंपल दवाइयों से इस बीमारी का cure रेट एक्सट्रीमली हाई है। तो हॉजकिन लिम्फोमा एक स्पेशल तरह का ब्लड कैंसर है जो एक डैमेज्ड बी सेल से होता है, जो डैमेज होने के कारण फास्ट स्प्रेड नहीं कर पाता और जिसको बड़ी आराम से cure किया जा सकता है। और इंडिया में जितने भी ब्लड कैंसर होते हैं उनमें one of the most common blood cancer Hodgkin lymphoma होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हॉजकिन लिम्फोमा में कॉमनली साइंस और सिम्टम्स क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स, हॉजकिन लिम्फोमा के जो पेशेंट होते हैं यूजुअली लम्प्स यानी गांठों से प्रेजेंट करते हैं जो कॉमनली गर्दन में होती है, बट उसके अलावा बॉडी में कहीं भी हो सकती है, मोस्ट कॉमनली नेक में, अंडर आर्म्स में, जांघ के एरिया में और पेट के एरिया में। और टिपिकली पेशेंट प्रेजेंट विथ छोटी छोटी गांठें जो ग्रेजुअली ओवर वीक्स और मंथ्स साइज में एनलार्ज करती है। इसके साथ ही पेशेंट को कुछ अन्य सिम्टम होते हैं जिनको हम बी सिम्टम बोलते हैं। और बी सिम्टम में जो कॉमन सिम्टम होते हैं वो होता है बुखार, जिसका कोई कारण नहीं पता चलता, जो एंटीबायोटिक से ठीक नहीं हो पाता, रात को पसीना आना यानी रात को पेशेंट के कपड़े गीले हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा पसीना आता है, और वेट लॉस यानी पेशेंट का बॉडी का वेट धीरे धीरे कम होता रहता है और टिपिकली फाइव परसेंट से ज़्यादा वेट लॉस जिसका कोई कारण नहीं है उसको हम सिग्निफिकेंट मानते हैं। तो मेजॉरिटी ऑफ पेशेंट में हॉजकिन लिम्फोमा इन्हीं दो सिम्टम से प्रेजेंट करता है, गांठें और बी सिम्टम। कुछ पेशेंट में जिनमें हॉजकिन लिम्फोमा को बहुत लंबे समय तक इग्नोर किया जाता है, वो वेरियस ऑर्गन में फैल के ऑर्गन डैमेज कॉज कर सकता है। बट इन जनरल ये सिचुएशन अनकॉमन है अनलेस बीमारी को बहुत लंबे समय तक नज़रअंदाज किया जाए। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हॉजकिन लिम्फोमा को डायग्नोसिस कैसे करते हैं और इसमें साथ में क्या टेस्ट बड़े इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले बात करते हैं सर डायग्नोसिस की। तो डायग्नोसिस ऑफ हॉजकिन लिम्फोमा का सिंपल तरीका है which is called a biopsy. तो बायोप्सी का मतलब ये है कि बॉडी से ट्यूमर का एक अंश निकाल लेते हैं, उसको लेबोरेटरी में भेजते हैं और लेबोरेटरी में उसको काट के चेक करते हैं कि उसमें कैंसर के सेल कैसे है और उनके क्या टाइप्स है, और एडिशनली उन सेल्स के ऊपर कुछ स्पेशल जांचें की जाती है, उनको आईएचसी यानी कि इम्यूनोहिस्टोकेमिस्ट्री बोलते हैं। तो कोई भी सोफिस्टिकेटेड लैब माइक्रोस्कोप के नीचे देख के और आईएचसी का टेस्ट करके हॉजकिन लिम्फोमा का डायग्नोसिस बना सकती है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, कई लोगों को डर होता है जो एक मिथ है कि बायोप्सी करने से कैंसर फैलता है, और इस टॉपिक को हमने एक दूसरे वीडियो में बड़ी डिटेल में कवर किया हुआ है और मैं आपको हंड्रेड परसेंट अश्योर करता हूँ और गारंटी देता हूँ कि बायोप्सी से ना तो कैंसर फैलता है ना कैंसर ज़्यादा अग्रेसिव होता है। तो आप फ्रीली और हैप्पीली अपने ट्यूमर की बायोप्सी करा सकते हैं और इस डाउट को सॉल्व करने के लिए हमारा दूसरा वीडियो जरूर देखें। नेक्स्ट बात करते हैं कि हॉजकिन लिम्फोमा और टेस्ट की क्या ज़रूरत है। तो टिपिकली हॉजकिन लिम्फोमा में हम पेशेंट के ब्लड टेस्ट कराते हैं देखने के लिए कि वो इलाज के लिए फिट है क्या। पेशेंट के हार्ट का इको या अल्ट्रासाउंड कई बार किया जाता है देखने के लिए कि पेशेंट का हार्ट दवाई लेने लायक फिट है और हेल्दी है या नहीं है। और वेरी इंपॉर्टेंट एक पेट सीटी स्कैन कराया जाता है, जो एक स्पेशल तरह का स्कैन है जो सर से लेकर पैर तक पूरी बॉडी का स्कैन करता है देखने के लिए कि बीमारी कहाँ कहाँ बॉडी में है। और पेट सीटी स्कैन ही बॉडी का बीमारी का स्टेज बताता है, यानी बताता है कि बीमारी बॉडी में किस एक्सटेंट तक फैली हुई है। एक वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, पुराने ज़माने में हॉजकिन लिम्फोमा में रूटीनली सब पेशेंट का बोन मैरो बायोप्सी किया जाता था, जिसमें एक सुई से बोन मैरो के सेल निकाल के चेक करते हैं कि बोन मैरो में ये बीमारी फैल तो नहीं गई है। पर आज के दिन रिसर्च कहती है कि जिस पेशेंट को पेट सीटी स्कैन अवेलेबल है उसको बोन मैरो बायोप्सी की कोई ज़रूरत नहीं है। और हमारी प्रैक्टिस में क्योंकि पेट स्कैन एक सिंपल, चीप और ईजी प्रोसेस है, हम हर हॉजकिन लिम्फोमा पेशेंट का पेट स्कैन जरूर कराते हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स की हॉजकिन लिम्फोमा के स्टेजेस क्या होते हैं। तो दोस्तों हॉजकिन लिम्फोमा को हम मेनली दो स्टेजेस में डिवाइड करते हैं। थ्योरेटिकली तो इसमें वन टू थ्री फोर चार स्टेजेस है, बट इसमें हम अर्ली स्टेज बहुत करते होते हैं जिसमें स्टेज वन और टू आता है, और एडवांस स्टेज बोलते हैं इसमें स्टेज थ्री और फोर आता है। तो अर्ली स्टेज में स्टेज वन का मतलब पेशेंट को सिंगल गांठ है या सिंगल ट्यूमर है जो कि आसपास कहीं और नहीं फैला है, और स्टेज टू का मतलब है पेशेंट को सिंगल गांठ है या सिंगल ट्यूमर है जो उसी लोकल एरिया में थोड़ा सा स्प्रेड है, पर जिन पेशेंट को डायफ्राम यानी छाती और पेट के बीच के एरिया है, जिन पेशेंट को इसके इस पॉइंट के ऊपर ट्यूमर है उनका ट्यूमर उसके नीचे नहीं गया है, और जिन पेशेंट को इसके नीचे ट्यूमर है वो इसके ऊपर नहीं गया है। तो ट्यूमर में मल्टीपल साइड्स हो सकती है, पर वो एक ही साइड ऑफ डायफ्राम पे है, या तो सारी ट्यूमर डायफ्राम के ऊपर है या सारा ट्यूमर डायफ्राम के नीचे है। तो जो पेशेंट ये क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं उनको हम स्टेज टू बोलते हैं।
स्टेज थ्री में वो पेशेंट आते हैं जिनकी बीमारी डायफ्राम के ऊपर और नीचे दोनों तरफ है। तो फॉर एग्जांपल यदि किसी को गर्दन में गांठ है और जांघ में गांठ है तो वो स्टेज थ्री में आता है क्योंकि उसकी बीमारी ऊपर नीचे दोनों तरफ है। और स्टेज फोर में वो बीमारी आती है जो वाइड स्प्रेड वेरियस ऑर्गन्स में <coughs> फैली हुई है। तो फॉर एग्जाम्पल यदि कैंसर बोन मैरो में है या लिवर में है या लंग में है, तो किसी विसरल ऑर्गन में वाइड स्प्रेड रूप से फैला हुआ कैंसर है तो उसको हम स्टेज फोर बोलते हैं। तो क्लासिकली हॉजकिन लिम्फोमा को इन चार स्टेज में डिवाइड करते हैं और स्टेज वन टू को हम अर्ली स्टेज बोलते हैं और स्टेज थ्री फोर को हम एडवांस स्टेज बोलते हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं हॉजकिन लिम्फोमा के ट्रीटमेंट में क्या टेक्नोलॉजी है, क्या मोडालिटी अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स हॉजकिन लिम्फोमा के ट्रीटमेंट में आज के दिन चार मेन टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल होता है जिसको हम एक एक करके कवर करेंगे। तो सबसे पहले टेक्नोलॉजी को हम बोलते हैं कीमोथेरेपी। तो हॉजकिन लिम्फोमा एक ऐसी बीमारी है जो कीमोथेरेपी से सबसे सेंसिटिव कैंसर में से एक है। इनफैक्ट जो हॉजकिन लिम्फोमा का लॉन्ग टर्म सर्वाइवल हम बोलते हैं नाइन्टी परसेंट से ऊपर है, वो इसलिए है क्योंकि सेवेंटी ईयर्स से जब सिर्फ एक ही ट्रीटमेंट अवेलेबल है जो कीमोथेरेपी है, तब से भी ये पता है कि जो crippled B cell Hodgkin lymphoma है वो कीमोथेरेपी के थोड़े से हल्के डोज से भी इमीडिएटली गायब हो जाता है। तो डेटा, लॉन्ग टर्म डेटा और रिसर्च ये बोलती है कि हॉजकिन लिम्फोमा highly chemo sensitive है और बिल्कुल जरा से डोज ऑफ कीमो से बीमारी पूरी तरह खत्म हो जाती है। और आज के दिन भी हॉजकिन लिम्फोमा के फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट का मेन ट्रीटमेंट कीमोथेरेपी माना जाता है। पर जैसे हम आगे डिस्कस करेंगे, नई टेक्नोलॉजी जैसे इम्यूनोथेरेपी और टार्गेटेड थेरेपी बहुत फास्ट इनका रोल बढ़ता जा रहा है और कई डॉक्टर एक्सपेक्ट करते हैं कि over the next five years chemotherapy की जगह इम्यूनोथेरेपी ले लेगी ताकि हॉजकिन लिम्फोमा का क्योर रेट भी हायर रहे और साइड इफेक्ट प्रोफाइल भी कम हो। बट एज ऑफ टुडे यानी 2024 still the most important modality for treatment of Hodgkin lymphoma is chemotherapy. दूसरा ट्रीटमेंट जो हॉजकिन लिम्फोमा में यूज होता है उसको हम बोलते हैं इम्यूनोथेरेपी। तो फ्रेंड्स इम्यूनोथेरेपी के बारे में जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पे इम्यूनोथेरेपी का अलग वीडियो देख सकते हैं। पर मोटा मोटा इम्यूनोथेरेपी जो हॉजकिन में यूज़ करते हैं वो कुछ स्पेशल तरह की दवाइयाँ है जो बॉडी में जाती है और इम्यून सिस्टम को ट्यूमर को पहचानने और किल करने के काबिल बनाती है। तो डेटा ये कहता है कि इम्यूनोथेरेपी हॉजकिन लिम्फोमा में हाईली पोटेंट और हाईली इफेक्टिव थेरेपी है। पहले की हम बात करें तो यूजली इम्यूनोथेरेपी तब यूज़ करती थी जब कीमोथेरेपी फेल हो जाए, बट रिसेंटली जो रिसर्च और डेटा आ रहा है वो ये कहता है कि इम्यूनोथेरेपी को यदि शुरुआत में ही कीमोथेरेपी के साथ दे, खासकर एडवांस स्टेज में, तो survival is much better than what is the survival with chemotherapy alone. तो इंक्रीजिंगली आजकल डॉक्टर शुरुआत में ही इम्यूनो और कीमो साथ देते हैं ताकि पेशेंट का लॉन्ग टर्म क्योर रेट और सर्वाइवल बहुत अच्छा रहे। थर्ड ट्रीटमेंट मोडालिटी को हम बोलते हैं टार्गेटेड थेरेपी। तो फ्रेंड्स टार्गेटेड थेरेपी में अलग अलग ट्रीटमेंट्स अवेलेबल है जो ट्यूमर के स्पेसिफिक जेनेटिक टारगेट को हिट करती है ताकि ट्यूमर सेल की डेथ हो जाए। तो फ्रेंड हॉजकिन लिम्फोमा में जो टारगेटेड थेरेपी यूज होती है उसको एडसेट्रिस या ब्रेंटुक्सिमैब वेडोटिन बोलते हैं। तो एडसेट्रिस या ब्रेंटुक्सिमैब वेडोटिन एक स्पेशल तरह की दवाई है जो हॉजकिन लिम्फोमा सेल पे प्रेजेंट एक टारगेट जिसको सी डी थर्टी बोलती है उसे चिपक जाती है और ट्यूमर सेल को डिस्ट्रॉय कर देती है। तो ये दवाई अंटिल रिसेंटली इंडिया में अवेलेबल नहीं थी, पर आज के दिन ये दवाई भी इंडिया में अवेलेबल है। और इस दवाई का यूज़ फर्स्ट लाइन में यानी पहली बार जब पेशेंट आए तब भी यूज़ कर सकते हैं, और यदि पेशेंट की फर्स्ट ट्रीटमेंट फेल हो जाए और रिलैप्स हो जाए तब भी यूज़ कर सकते हैं। आज के दिन चूंकि इम्यूनोथेरेपी टारगेट थेरेपी से ज़्यादा पोटेंट और ज़्यादा पावरफुल है, ज़्यादातर पेशेंट्स को कीमो और इम्यूनो से ही फर्स्ट लाइन में यूज़ करते हैं और टारगेटेड थेरेपी को ज़्यादातर सेकंड लाइन में ही यूज़ करते हैं। और फाइनली जो थेरेपी यूज़ होती है उसको हम बोलते हैं रेडियोथेरेपी। तो फ्रेंड्स, रेडियोथेरेपी एक बड़ी सिंपल टेक्नोलॉजी है। पेशेंट एक मशीन में जाके लेट जाता है और एक machine invisible beams of high energy को ट्यूमर सेल पे फोकस करती है और शूट करती है, जिससे ट्यूमर सेल की डेथ हो जाती है। तो हॉजकिन लिम्फोमा एक रेडियो सेंसिटिव ट्यूमर है, मतलब थोड़े से डोज ऑफ रेडिएशन से ही ट्यूमर सेल्स की अच्छी खासी स्ट्रॉन्ग डेथ की कैपेसिटी हो जाती है। तो आज के दिन रेडिएशन का यूज़ हॉजकिन लिम्फोमा में हालांकि धीरे धीरे कम हो रहा है, कुछ पेशेंट्स को आज भी रेडिएशन की ज़रूरत होती है ताकि बीमारी को वापस आने का रिस्क को कम किया जाए। तो वेरियस कॉम्बिनेशन में इन वेरियस टेक्नोलॉजीज को कंबाइन करके हॉजकिन लिम्फोमा को ट्रीट किया जाता है। तो नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स की किस स्टेज में क्या ट्रीटमेंट बेस्ट मानी जाती है, हर स्टेज में क्या इलाज किया जाता है। तो फ्रेंड्स, जैसे मैंने पहले डिस्कस किया था, हॉजकिन लिम्फोमा को बेसिकली दो ग्रुप में डिवाइड करते हैं, stage one and two and stage three and four. और आज के दिन जो स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है वो बहुत ही सिंपल है। हॉजकिन लिम्फोमा में एक लाइट ड्रग की कीमोथेरेपी यूज़ करते हैं जिसको हम ए बी वी डी बोलते हैं। ए बी वी डी में चार ड्रग यूज़ होते हैं, एड्रियामाइसिन, ब्लियोमाइसिन, विनब्लास्टिन एंड डकार्बाजिन। और इस रेजिमेन को हॉजकिन लिम्फोमा की प्राइमरी कीमोथेरेपी माना जाता है। और ये रेजिमेन की एक महीने की एक साइकिल होती है, तो एक महीने में ये चारों इंजेक्शन दो बार दिए जाते हैं और इसको हम एक साइकिल बोलते हैं। तो जिन पेशेंट को अर्ली स्टेज यानी स्टेज वन और टू डिजीज होते हैं, टिपिकली इनको दो से चार महीने की ये दवाई दी जाती है और कुछ पेशेंट्स को इसके एडिशन में रेडियोथेरेपी दी जाती है। और जिन पेशेंट को एडवांस स्टेज डिजीज यानी स्टेज थ्री एंड स्टेज फोर है, उन्हें टिपिकली इस सेशन के छः साइकिल यानी छः महीने की दवाई दी जाती है और उसके बाद कुछ पेशेंट्स को रेडियोथेरेपी की जरूरत पड़ती है। बट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आज के दिन थेरेपी रैपिडली चेंज हो रही है। हालांकि अर्ली स्टेज डिजीज में आज के दिन भी ट्रीटमेंट धीरे धीरे डी एस्केलेशन यानी चार की बजाय हम दो की तरफ शिफ्ट करने का ट्रेंड है। जो एडवांस स्टेज है उसमें जो नई रिसर्च कहती है वो ये कहती है कि ए बी वी डी की बजाय इनमें से एक ड्रग को ड्रॉप करके उसमें इम्यूनोथेरेपी की दवाई ऐड करके अब सर्वाइवल को मच इंप्रूव कर सकते हैं और पेशेंट का long term cure rate further extensively improve किया जा सकता है। तो आज के दिन यदि हम 2024 की बिगिनिंग की बात करें, करंट डेटा बोलता है कि जो अर्ली स्टेज है उसमें अभी भी जो मेन ट्रीटमेंट है वो लाइट कीमो एंड रेडियोथेरेपी है, पर एडवांस स्टेज में आज के दिन बेटर आउटकम के लिए patient has the option of taking light chemo with immunotherapy for six cycles and get a much better long term outcome. तो ये न्यूएस्ट एडवांसमेंट है जो हॉजकिन लिम्फोमा की ट्रीटमेंट को चेंज कर रही है। तो नेक्स्ट फ्रेंड्स बात करते हैं कि इस सारी ट्रीटमेंट टेक्नोलॉजी को यूज़ करके हम किस तरह का आउटकम या cure रेट पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के दिन जो रिसर्च डेटा कहता है वो ये कहता है कि स्टेज वन एंड टू में टिपिकली जो cure रेट होता है वो 90 टू 95 परसेंट होता है, यानी ट्रीटमेंट से हम 90 से पचानवे परसेंट पेशेंट की बीमारी को पूरी तरह जड़ से इलाज कर सकते हैं। और स्टेज थ्री एंड फोर में भी 70 to 90 percent cure rate है, यानी जो करंटली अवेलेबल टेक्नोलॉजी है उससे एडवांस स्टेज में भी 70 से 90 परसेंट लोगों की बीमारी को पूरी तरह cure या जड़ से इलाज किया जा सकता है। पर वेरी इंपॉर्टेंट, जिन पेशेंट, मान लो हम पाँच परसेंट पेशेंट की बात करें जिनकी बीमारी वापस आती है, उनको भी कोई हताश होने वाली बात नहीं है। जिन पेशेंट की बीमारी वापस आती है उनकी भी बीमारी का जड़ से इलाज किया जा सकता है। इसे मेनली हम दो टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, या तो जो चीज़ हमने पहले नहीं यूज़ करी है उस पर हम जा सकते हैं, तो जिसको कीमो मिली है उसको इम्यूनोथेरेपी दे सकते हैं, टारगेटेड थेरेपी दे सकते हैं, साथ में दे सकते हैं। जिसको इम्यूनोथेरेपी मिली है उसको हम कीमोथेरेपी दे सकते हैं, टारगेटेड थेरेपी दे सकते हैं। जिसको रेडिएशन नहीं मिली उसको रेडिएशन का फायदा दे सकते हैं। और साथ में कुछ पेशेंट में एक मोडालिटी यूज़ करते हैं जिसको हम स्टेम सेल ट्रांसप्लांट बोलते हैं, जिसमें आदमी के ब्लड से स्टेम सेल निकाल के उसको हाई डोज थेरेपी देके उसकी बोन मैरो को दबा के उन्हीं स्टेम सेल को पेशेंट को वापस दे दिया जाता है। और देखा गया कि जिन पेशेंट में बीमारी वापस आती है उनमें स्टेम सेल ट्रांसप्लांटेशन से बीमारी को तब भी cure किया जा सकता है। तो although front line cure rate 90 percent के करीब है, जो 10 परसेंट पेशेंट में बीमारी वापस आती है उनमें भी cure पॉसिबल है। और आज के दिन ये टेक्नोलॉजी अवेलेबल है जिससे वास्ट मेजोरिटी ऑफ पेशेंट में बीमारी को पूरी तरह जड़ से इलाज कर सकते हैं। तो in conclusion friends, Hodgkin lymphoma India में एक कॉमन ब्लड कैंसर है। Hodgkin lymphoma commonly young patients और ओल्ड पेशेंट्स में होता है। हॉजकिन लिम्फोमा का इलाज बहुत ही आसान है और बहुत सारे टेक्नोलॉजीज अवेलेबल है, इसको ठीक कर सकते हैं। और हॉजकिन लिम्फोमा का cure रेट वेरी हाई है, 90 परसेंट या उससे ज़्यादा है। तो ये जिस पेशेंट को हॉजकिन लिम्फोमा की बीमारी डायग्नोज होती है उसे बिल्कुल भी डरना नहीं है और हताश नहीं होना है और कॉन्फिडेंस से अपना ट्रीटमेंट कर लेना है। विद द नॉलेज की ट्रीटमेंट के बाद वो पूरी तरह ठीक हो जाएगा और अपनी नॉर्मल लाइफ पे वापस आ सकता है। तो with that friends we finish today's video. I hope ये जानकारी आपके लिए यूजफुल रही हो, आपने कुछ यूजफुल जाना हो और इससे कैंसर पेशेंट्स को अपनी ट्रीटमेंट कॉन्फिडेंस से फाइट करने का मौका दिया हो। फ्रेंड्स, हमारे चैनल का मेन पर्पज़ ये है कि हमारी कंट्री के पेशेंट्स को वर्ल्ड के लेटेस्ट और बेस्ट कैंसर ट्रीटमेंट की इन्फॉर्मेशन उनकी अपनी भाषा में मिले, ताकि वो कॉन्फिडेंस से अपनी बीमारी का सामना कर सके। और इस मिशन में हमसे जुड़ने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। इस वीडियो में डिस्कवर्ड कॉन्सेप्ट के अलावा आपको कोई क्वेश्चन या सवाल है तो वीडियो कमेंट्स या स्क्रीन पर डिस्प्ले सोशल मीडिया लिंक से आप मुझसे अपने आ, सवाल पूछ सकते हैं और मैं कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द आपके सवाल का जवाब आपको मिले और जल्दी मिलेगा आपको एक एंटरटेनिंग और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you.